Everyone, how are you all. So आज मैं आप लोगों के लिए एक वीडियो लेकर के आई हूँ और जो आज का हमारा वीडियो है वो जो हमारा टॉपिक है वो है narcissist has no true self. तो आज हम बात करेंगे कि जनरली लोग ये सोचते हैं कि narcissist जो होता है उसको वो असली में कैसा है, उसकी जो सेल्फ इमेज है या वो खुद क्या सोचता है, क्या उसकी पर्सनैलिटी है, वो इस बारे में बड़ी कंफ्यूजन रहती है। तो आज हम बात करेंगे कि एक्चुअली में वो ट्रू जो उसका असली रूप है वो क्या है। तो आज हम इस बारे में बात करेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आप लोगों के लाइफ में कोई narcissist है तो प्लीज़ एक एक्सपर्ट साइकोलॉजिस्ट की एडवाइस भी ज़रूर लें। और दूसरा कि आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इस फील्ड में अवेयरनेस हो सके। वैसे तो मुझे लगता है कि नार्सिसिज्म जो है, एक जो टॉपिक है, इसको हम थोड़ा सा अच्छे रूप में बोल करके स्कूल के लेवल से ही इसको शुरू करना चाहिए, क्योंकि आज की डेट में सब इमोशनल जो एक जो होता है वो मेच्योरिटी बहुत ज़रूरी है। तो वो एक आने वाले में समय में शायद ये शुरू हो जाए। तो अभी तो हम इस वीडियो से ही अवेयरनेस करने की कोशिश कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये अवेयरनेस आए और कहीं ना कहीं जो फंस चुके हैं वो कुछ रास्ता उनके लिए निकले, और जो स्टिल अभी नहीं फंसे हैं, बहुत अच्छी बात है नहीं फंसे हैं अगर तो, तो वो इस वीडियो से ये समझें कि किस तरीके से वो आगे के लिए सतर्क रहें। सो, मेरे जो कुछ वीडियोस हैं वो मैं इंग्लिश में भी ला रही हूँ बीच बीच में, क्योंकि इंग्लिश तक काफ़ी लोग हैं वो इंग्लिश के वीडियोस सुनते हैं, और हिंदी के भी वीडियोस जो है वो कंटिन्यूसली मैं ला रही हूँ। तो दोनों तरह के वीडियोस आप लोगों को मिल जाएंगे। प्लीज़ आप लोग सब तरह के लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। हिंदी और इंग्लिश, ज़्यादातर हिंदी के वीडियोस हैं बट इंग्लिश के वीडियोस भी मैं अपलोड कर रही हूँ ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक हम मैं पहुँच सकूँ। तो narcissist का ट्रू सेल्फ क्या होता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि जो narcissist है उससे हम जब डील कर रहे हैं तो एक्चुअली वो क्या है, क्योंकि बहुत कंफ्यूजिंग होता है एक narcissist, वो समझ ही नहीं आता कि वो है क्या। वो कहीं ना कहीं वो इस तरीके का भी है कि यही नहीं समझ में आ रहा है उसको देख करके कि ट्रू सेल्फ क्या है, वो उसका असली रूप कौन सा है। कभी वो ठीक है, कभी किसी के साथ वो कैसा है, कभी वो किसी के साथ कैसा है, कभी वो स्केप गोट भी बना रहा है, कभी वो गोल्डन गोट बना रहा है। इतना तरीके से उसने कंफ्यूजन क्रिएट किया होता है कि उसमें हमें वो असलियत क्या है वो हमें पता ही नहीं होता। और आपको आज मैं एक बात बताऊं कि narcissist को भी पता नहीं होता कि उसका ट्रू सेल्फ क्या है। तो आप जिस इंसान से डील कर रहे हो एक्चुअली उसका कोई ट्रू सेल्फ है ही नहीं, वो पूरा का पूरा फॉल्स सेल्फ पे ही जी रहा है, उसका कोई ट्रू सेल्फ नहीं है, वो पूरा फॉल्स सेल्फ पे ही अब सर्वाइव हो रहा है उसका।
अब ये फॉल्स सेल्फ के ऊपर मैंने वीडियो पहले भी डाली हुई है, बट ये फॉल्स सेल्फ क्या होता है? जब Narcissist बहुत छोटा होता है या जब उसकी बहुत उसकी जो बढ़ने की उम्र होती है छोटे बचपन में, तो उसके साथ कुछ ऐसी घटनाएँ हो जाती हैं जिससे कि वो ट्रू सेल्फ उसका ख़त्म हो जाता है। ट्रू सेल्फ उसका बचता ही नहीं है। उसके अंदर कुछ उसको सिखा दिया जाता है कि तुम जो है बहुत महान हो और तुम्हारी सारी दुनिया कहना मानेगी और तुम जो है आ, सब तुम्हारे से डरेंगे और तुमको सबको डराना है। ये सब कुछ गलत उनको एक सीख दी जाती है कहीं ना कहीं मेन केयर गिवर या पेरेंट्स के द्वारा। और Narcissist का ट्रू सेल्फ डेवलप होने का जब टाइम होता है तो एक टाइम होता है, कुछ एक एज होती है जहाँ ट्रू सेल्फ डेवलप होता है, वो टाइम में उसको वो ट्रू सेल्फ डेवलप होने का मौका ही नहीं मिलता। या फिर कई बार ये जो हमारे ये जो जीन्स होते हैं ये भी बायोलॉजिकली प्ले करते हैं रोल। देखिए बायोलॉजिकली जीन्स भी रोल प्ले करते हैं और कंडीशनिंग भी होती है, दोनों साथ में चलती हैं और उससे Narcissist फॉर्म होता है। तो Narcissist का कोई ट्रू सेल्फ नहीं होता, उसको नहीं पता, उसको बचपन में रटा दिया गया, उसको सिखा दिया गया है कि वो महान है और वो अपने को महान समझ रहा है। और अगर आप उसे महान नहीं समझ रहे हैं तो उसको बहुत गुस्सा आ रहा है, क्योंकि वो वो ऐसा मानता है कि मैं इतना महान हूँ कि हर आदमी ने मेरे को मेरे सामने झुकना है और मेरा काम करना है, ये उसको लगता है, ये उसको गलतफहमी हो गई है। अब अब आप क्या करें, आप एक Narcissist के साथ हैं तो अब क्या करें आप? तो आप एक काम कर सकते हैं, देखिए वो तो बिल्कुल एक कहीं पे अटका हुआ है, वो बचपन के पाँच साल में अटका हुआ है शायद कहीं, तो आप उससे मैच्योरिटी की उम्मीद ना करें। सबसे पहली बात आप ये सोचें कि आपके सामने एक पाँच साल का बच्चा है और आप एक टीचर हो, तो टीचर पचास बच्चों को भी कैसे हैंडल करता है, डांट के भी, डपट के भी और आँख दिखा के भी। हाँ, ये बहुत अजीब सी बात है कि अगर आपके साथ जो Narcissist है वो एक, आप उससे उम्मीद करते हो उम्र के हिसाब से, बट ऐसा तो होगा नहीं, वो उम्र के हिसाब से वो मेच्योर है ही नहीं, तो वो डील करे आप उसके साथ कैसे करेगा। आप सारे का सारा प्लानिंग करिए कि आपने कैसे उससे काम निकालना है, किस तरीके से उसे डील करना है, ये आपको सोचना पड़ेगा, क्योंकि वो तो उस स्टेज पे नहीं है। अगर होता तो वो इतनी बेवकूफ़ी वाली हरकतें कर ही क्यों रहा होता। वो आप देखिए वो समझदारी की हरकतें नहीं कर रहा है, हमें लग रहा है वो वो कुछ कर रहा है, बट जो भी कर रहा है वो सब घर तोड़ने वाले काम है, वो सब के सब बेवकूफ़ी के भरे हुए काम है। तो उसे एक समझदार आदमी या फैमिली ओरिएंटेड पर्सन तो नहीं माना जा सकता, वो माना ही नहीं जा सकता। पहले हम कितना परेशान हो जाए उसके, हम परेशान क्यों हो रहे हैं? क्योंकि हम फैमिली ओरिएंटेड होते हैं, हमको ऐसा लगता है कि ढंग से चलना है। बहुत अच्छा और बहुत बुरा दोनों ही ख़राब है। बहुत अच्छा हम चलने की कोशिश करेंगे तो भी हम उसको डील तो कर नहीं पाएंगे। कहीं ना कहीं Narcissist बहुत है दुनिया में, तो हम कहाँ तक अपने को बचाते फिरेंगे। तो इनसे डील करना हमको सीखना पड़ता है। तो आप ये समझिए कि अब आप उस, चाहे वो उम्र में आपसे बड़ा है, बट एक्चुअली कमान आपके हाथ में, आपको उसको डील करना है, आपको वहाँ पे उसको हैंडलिंग आपको करनी है, आपको उससे कोई उम्मीद नहीं रखनी है। काम निकालिए, कहीं ना कहीं वो काम का आ जाता है तो काम निकाल लीजिए उससे प्यार से, डांट के, आँख दिखा के, कैसे भी कर लीजिए आप, काम निकालना आपको आना चाहिए। और बहुत ही वो बेवकूफ़ी की भरी हुई हरकतें करेगा और बहुत ही नासमझी की बातें करेगा, हरकतें करेगा, ये आप मेंटली तैयार रहिए। क्योंकि वो फाइव इयर्स जो सिक्स इयर्स जो एज थी, जहाँ उसने अच्छी बातें सीखनी थी, जहाँ उसने अपने संग से कुछ सीखना था, वहाँ पे ना उसे संग मिला है, ना उसको कुछ बढ़ा, बढ़ने का मौका मिला है। उसके आसपास लोगों ने उसको या तो बहुत ओवर पैम्पर कर दिया या इंस्ट्रूमेंट की तरह काम कर दिया, या उसको जब उसको सिर्फ तब प्यार दिया है जब उसने काम किया है। तो ये सब चीज़ें, बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं Narcissist बनाने में योगदान करते हैं, आसपास का वातावरण उसका। तो जो इंसान है वो जब सीखता है उसको एक हेल्दी एनवायरनमेंट मिलता है तो ही वो एक हेल्दी सेल्फ बनता है, नहीं तो हेल्दी सेल्फ नहीं बनता, एक फॉल्स सेल्फ बन जाता है। तो ये है आज का वीडियो कि Narcissist का कोई ट्रू सेल्फ होता ही नहीं है, वो एक फॉल्स सेल्फ पे जीता है। तो एक फॉल्स सेल्फ का कुछ क्या करें, आपको उसे एक बच्चे की तरह ट्रीट करना पड़ेगा, समझाना पड़ेगा, समझना पड़ेगा। और आप ये समझ लीजिए स्कूल है, आप प्रिंसिपल हैं, वो एक नॉटी बच्चा है, अब कैसे आप संभालेंगे, ये सरदर्द का काम तो है, बट करना पड़ेगा। सो I hope आपको समझ में आई होंगी थोड़ी बातें, कुछ डील करने में शायद थोड़ी हेल्प हो। अगर मेरे वीडियोस अगर आपके काम आ रहे हैं तो आप लोग सब्सक्राइब बटन दबाइए, कमेंट्स लिखिए, शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ। और मैं कोशिश करूँगी रेगुलरली आप लोगों के लिए वीडियोस लाऊं, और मैं हिंदी इंग्लिश दोनों ही वीडियोस लाने की कोशिश कर रही हूँ, तो प्लीज़ दोनों को सुने, दोनों को ही बराबर आप लोग शेयर करिए। आप लोगों को ऐसा लगता है कि इंग्लिश का वीडियो है तो कोई ऐसा इंसान है जो हिंदी नहीं समझता, आप उससे शेयर कर सकते हैं। और बाकी मैं जल्द ही आप लोगों के लिए दूसरा वीडियो लेकर के आऊँगी। अगली वीडियो तक के लिए मेरी तरफ से बाय।